सो फाइनली वी है पिक्सी ओएस 4.0.0 बीटा जो की दोस्तों यहाँ पर एंड्रोइड वर्जन 11 के उपर जो है बेस्ट है जिसी कि आप देगी सकते हो यहाँ पर और यह पहला बिल्ड है जिसके अंदर आपको यहाँ पर डिरेक्टली टीडूल आरपी से फ्लेशेबल रूम मिल जाती है कुछ भी आपको इसके अंदर नहीं करना होगा जी हाँ दोस्तों इसके अंदर आपको कुछ भी करना नहीं होगा और इस रूम के अंदर दोस्तों हमको पिक्सल वाली पूरी फील देखने को मिल जाती है इवन जो स्क्रीन शॉट और बाकी चीज़ें मिसिंग टेक्स्ट वाली वो भी यहाँ पर देखने को मिल जाते जिनके बारे में हम यहाँ पर पूरा खुल के चर्चा करेंगे तो वीडियो शुरू करने से पहले यार अगर वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफिट से पहले वीडियो को लाइक करो चैनल आप लोग पूरलो उसके बाद आगे बात करते हैं अब चलते हैं अगे शायद अब आपने चैनल को संस्क्राइब कर लिया होगा तो दोस्तों इसके अंदर आपको यहाँ पर देखने को मिल गई थी ओपन कैमरा मैंने डाउनलूड किया था यह राठी कहा है इसके अंदर मैंने सोचा का चला गया तो इसको भी टेस्ट करने वाले हैं और साथ ही में हमको यहाँ पर सबसे अच्छी बात यह लगी मेरे को इसके अंदर कि इसके अंदर कि आपको यूट्यूब और जी एपस का पूरा यह सपोर्ट देखने को मिल जाता है यूट्यूब बोल रहा हूं यहाँ प पर फीचर आपको देखने को मिल जाता है Android 10 में मुझे बताने की शायद जरूरत नहीं है आपको देखने को मिल जाता है पूरा power menu अलग से उसके साथ ही यहाँ पर आप देखिं कर smoothness की बात करूँ मैं तो काफी कमाल की मुझे यहाँ पर smoothness लगी है जिसे कि आप आपको आपको यहाँ देखे सकते है आपक÷ी सकते हैं यहाँ पर और ऑर काफी काम कर लहा है बात करूँ करोई यहां पर वड़ी की तो खुurgical हो यहाँ अर कि खीया और WhatsApp का ग्रूप भी हमने बना लिया है जी हाँ दोस्तों उसका भी आपको निक मिल जाएगा जॉइन करना है तो कर सकते हो वैसा किसी कि वो फोर्स यहाँ पर है नहीं कर रहा हूँ मैं टेलिक्रम जरूर से जॉइन करने क्योंकि वहाँ पर काफी इंपोर्ट जानकारी में देता रहता हूं चलते हैं यहाँ बागे चीज़ों की दरब तो इसके अंदर आपको कैलेंडर कैलकुलेटर और सारी जरूरी चीज़े यानि क्रों क्लॉक कॉंटेक्ट जीमेल तक भी यह लिए अब इधर हो गया अब यहां पर प्रेस्टोर यूजर तो यह जाएगा तैलिग्राम यूजरों तो यह दर आ जाएगा मतलब देखने के आप प्रेफरेंस के रहा है जो कि पिक्सल का एक्स्क्लूजीव फीचर था जी हां दोस्तों यह इसके अंदर आपको देखने क है कि लिए परॉपन केमर एब्धर ही चला के देख लेते कि ओपन कैमरा अंड्रोइड 11 पर वर्क करता है कि नहीं करता है। तो देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर जो ओपन कैमरा है वो यहाँ पर Android 11 के अंदर भी काफी अच्छे से वर्क कर रहा है मुझे यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं होरी एक फोटो खीच के मैं आपको जरूर दिखा देता हूं तो यह खीच गई फोटो और देख सकते हो काफी कमाल की लुक यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं किस तरीकी की फोटो चाहिए है क्या रखना है मतलब सब कुछ आप अपने हिसाब से लाइक कर सकते हैं इसके अंदर जो कि मुझे काफी बढ़िया बात लग फिलाल यह ओपन कैमरी के ऊपर वीडियो नहीं है एंड्रोइड 11 के उपर है तो उसको आगे कंट्यूनी करते हैं जो आपको आपको उपर ऊ-पर लाइक जो आप बेक्तिक के नहीं रहों चुछ होगे है का यह सेटिंग की बात कर ले देक बारी फटा-फट से क्या खुत ने को मिलता है और फिर जल्दी से इसको समाप्द भी कर देंगे वीडियो को क्योंकि इतना लंबा खीचने को एक फायदा है मेजर चेंज इस नहीं देखने को मिलते हैं यहाँ पर एक मेजर चेंज आप देखता भी नहीं है तो यह देख सकता आप बबल कंवर्सेशन जिसके लिए हाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएं कौन-कौन सपोर्ट करता है यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर कुछ इस तरीके से सारी चीज़े देखने को मिल जाती है यहाँ पर आप अलाओ यहाँ पर देख सकते हैं तो यह अभी तो धिर धिर ही पता चलेगा अभी मैं यूस करूँगा इसको आपको बदाऊंगा यहाँ पर यूसेज आप देख सकते हैं यहाँ ज्यादा यूसेज नहीं किया और 50% बैटरी थी लगबग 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 वभी 46 हो गई है होता है अगली चीज की बात करों ञट है यहाँ पर फिंगर पंघ काफी धेज है काफी धूस आप डेख सकतना ही तेज यहाँ नॉस से 9 बारी यह जो करे काफिन देखने को देखनी को मिल enduring बाकि यह कंघ उपर करेंगैं तो यह पीछे हो जाएगा वाल पória पर कुछ इस तर यह एक बात है आपर कि अभी कोई किस्टमाईजेशन देखने को नहीं मिलेगी क्यों कितनी जल्दी यार किस्टमाईजेशन लाना एक डैवलोपर ने बना दिया बहुत बड़ी बात है यहाँ पर भाई साब अक्षे भाई ने बनाई यह रोम काफी कमाल किया और उन्होंने बोला भाई मेरा नाम यहाँ बिगाड़ा मत कर अक्षे भाई वेला कर तो टीक है भाई मेरे कोई इंग्लिश नहीं आती है थोड़ी से दोस्तों का प्रॉब्लम है आप क्राइलिक पस्तर ऐसा करके उनका टेलेग्राम पर नाम है उन्होंने डैवलोप किया भाई तो देख सकते हैं आप रिफ्रेज रेट की बाद करता हूं 60, 90, 180, 120 हट सक देंग में मिल जाता है मैं 90 में रखना प्रैफर करता हूं आप बदाएगा वैसे यह 1-20 को मैं फील कर सकता हूं पताने मुझे आज़त से पढ़ गई आँको को या क्या हो गया 60 भी कम लग रहा है अच्छा कभी open करता हूं तो एकदम से देखने को मिलता है वैसे हर बारी देखने को नहीं मिलता देख सकता है अभी मुझे यहां पर देखने को नहीं मिल रहा है लेकिन कभी-कभी एक हलका से lag हमको जरूर देखने को मिल जाता है कोई दिक्कत नहीं है फिर भी कोई चलता है यहां प कर पाओगे मैं ट्राइ किया और यहां पर आपको कुछ से डाउनलोड करना पड़ेगा जिसके आपको सारे वाल पेपर देखने को मिल जाएगा इसमें इन बीड नहीं दिया गया है और इस लगा रहा है काफी खुब सूरत लगा घ्रा था तो मैंने लगा रहने दिया तो यह कुछ यहां पर फीचर्स आपको देखने को मिल जाते है इस रों के अंदर यहां पर एडवांस के अंदर मैं आपको बता दिया है रिफ्रेश रेट का अलग से ऑप्शन देखने को मिल जाता पूरा एडवांस सेटिंग के अंदर और बाकी सब कुछ यहां पर Android 10 के जेस्टर् यहां पर कीबूर्ड खुलते है ना तो यहां पर में यह वाला चीज है ना काफी अनुइंग लगता है यह नीचे की तरफ स्पेस आ जाता है यह मुझे अनुइंग लगता है जो कि यहां पर अभी जब और कस्टम रोंस के अपडेट आएंगे तो उसके अंदर यह चीज क बात करें को रि्छ अख बिल्क तमतल मचेदार और यहां पर यहां पर आइकन अगर्स आप में लेकिन इस सकता है जो मेरे नोटीस में नहीं आया हो तो यहां पर हो सकता है लेकिन बाकी मेरे साब से अभी तक यहां पर आपको ऐसे कोई मिलब डेली ड्रैवर की तरह यूज कर सकते हैं सिवाए एक हैड़फोन जैक के बाकी सब कुछ काफी अच्छे से काम कर रहा है इवन रिफ्रेश प्रॉब्लम भी सॉल हो गई है उसके बाद चलते हैं यहां पर सीधा डिरेक्टली में TWRP के अंदर बूट करता हूं मुझे बदाने की बिल्कु ज़रुत नहीं है TWRP को कैसे इंस्टॉल किया जाता है बूट लोटर को कैसे अनलोक किया जाता है मैं पहले इसके उपर वीडि सब इसके अंदर इंक्लूडिड है जस्ट आपको रोम लेनी है और रोम को डालने के बाद कानी हदम और एक बग और था बता दू मैं इंस्टॉल करेंगे जब आप यहां पर एंड्रोइड 11 में होंगे तो आपको इंटर्नल स्टोरेज में कुछ भी नहीं दिखाए देगा जो भी होगा चाहिए आप वाइप कर लिजें यहां पर कुछ भी कर लिजें लेकिन आपकी मांट नहीं होगी है आपको दिखेगा नहीं इंटर्नल स्टोरेज में जीरो जीरो दिखाएगा भाई सब हो सकता है मैम्री काड के साथ सेम सीन हो बट मुझे आइठिंक पता निय करने वाला हूं तो आप देख सकते हो यहां पर मैं सिंप्ली कुछ इस तरीक से लगाता हूं जिसके अंदर मेरी रोम है उसके बाद यहां पर मैं क्या करता हूं एडवान स्वाइप के नदर जाता हूं डैलविक डेटा इंटर्नल कैचे मेमरी काड तो ही निए छोड़ो ठ फिर से खुल लेते हैं इंस्टॉल पर जाता हूं यहां पर OTG सेलेक कर लेता अपना USB OTG यहां पर आपको मिल जाएगा पिक्सी OS MIUI 12 पर था मैं बेसिकल यहां पर MIUI 12 स्टेवल पर था अब आप देख लीजिएगा किस पर जाना है आपको वैसे MIUI 11 वैसे इसके अंदर वेंडर वगरे साब कुछ इंक्लूड है और कोई ज़रूरत नहीं है जस्ट आपको इस तरीके से कुछ फ्लैश कर लेनी है और सिंपल है आपके PIXI OS जो फ्लैशन और शुरू हो जाएगी जैसे कि यहां पर पढ़ भी सकते हैं आप यहां पर PIXI OS 4.0 एंड्रोइड वर्जन 11 PIXI OS एडिशन जी एप्स इंक्लूडीड है चो की काफी बड़ी अबात है ओन करके भी दिखा दूँँगा आपको लास्ट में वीडियो स्थोड़े से लंबे होते हैं मेरे क्योंकि इसके अंदर इंस्टलेशन प्रॉसेस भी होता है सो फाइनली दोस्तों हम बूट कर गए रोम के अंदर और जैसे कि आप देख सकते हैं मैं आपको थोड़ा सेटप भी दिखा देता हूं और यहां पर रोम का जो है वो नेटवर्ग भी आ गया कोई दिखकत यहां पर नहीं है यहां पर सेटप के टाइम पे नए वाले एनिम करना दो कर सकते हों मैं उसी का यूज करता हूं जब मुझे जल्दी होती है केमरे टेस्ट करना होता है तो उससे हो जाता है देख सकते हैं सारी चीज़े आपको देखने को मिल जाएगी जब आप फरस्ट बूट करेंगे आपको यह वीडियो का लगा अगर वीडियो हुआ हुआ है